एवरीवन, स्वागत है आपका Grow with Skills में। आज हम डेट एंड टाइम की सीरीज़ में दो और फंक्शन को एक्सप्लोर करने वाले हैं, ईयर और YEARFRAC। जो भी चैनल पर नया है प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसा कि यहाँ पर आपको डिस्प्ले हो रहा है, ईयर के अंदर जो हम आर्ग्यूमेंट पास करते हैं वो एक ही आर्ग्यूमेंट पास करते हैं, जो है सीरियल नंबर, मतलब डेट। ईयर का काम क्या है, जो भी हम डेट पास करेंगे उसमें ईयर क्या है वो उस ईयर को सेपरेट करके दे देगा। अगर आपके पास कोई टास्क ऐसा आता है, आपको ह्यूज अमाउंट में डेट्स दी गई हैं और आपको बोला गया कि आपको ईयर सेपरेट करना है, तो आप ईयर फार्मूला का यूज़ करके ईजिली कर सकते हैं ईयर को सेपरेट। और आप अगर एक एक करके करना चाहेंगे तो उसमें बहुत टाइम लगेगा, इसलिए आप इस फंक्शन का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो इसमें जो हमें पैरामीटर देना होता है वो डेट देनी होती है। डेट वैलिड डेट होनी चाहिए डेट फॉर्मेट में, ठीक है, अदरवाइज़ आपको एरर रिसीव होगा, आउटपुट नहीं मिलेगा। तो इसमें सिंपली आपको करना क्या है, सिर्फ ईयर फार्मूला लिखना है, ब्रैकेट ओपन करना है और डेट देनी है, ब्रैकेट क्लोज और एंटर कर देना है। तो ये देखिए 2022 इसने ईयर डिस्प्ले कर दिया। अगर मैं इस वाले का ईयर चेंज कर देती हूँ तो ये उस अकॉर्डिंग यहाँ पर भी चेंजेस हो जाएंगे। ठीक है, तो year function का काम सिर्फ इतना ही है। अब बात करते हैं YEARFRAC की। YEARFRAC function, इसके सिंटैक्स की अगर बात करते हैं तो स्टार्ट डेट, एंड डेट और बेसिस, तीन आर्ग्यूमेंट इसके अंदर होते हैं, जिसमें से बेसिस वाला आर्ग्यूमेंट जो है वो ऑप्शनल है, आप दें या ना दें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा आउटपुट पर। ठीक है, तो स्टार्ट डेट में आपको स्टार्टिंग की डेट देनी होती है, एंड डेट में आपको एंडिंग की डेट देनी होती है। और ये क्या करता है, दोनों डेट के बीच में कितने ईयर का डिफरेंस है ये वो कैलकुलेट करके देता है। तो अगर आपको कभी ऐसा कोई टास्क आता है तो आप YEARFRAC function का यूज़ करके ईजिली डिफरेंस निकाल सकते हैं कि कितने ईयर का डिफरेंस है दोनों टास्क में। ठीक है, तो फार्मूला यूज़ करने का तरीका बिल्कुल ठीक है, इस, अ, सेम है इसके लिए भी। YEARFRAC select करेंगे, स्टार्ट डेट देंगे, कॉमा एंड डेट देंगे और ब्रैकेट क्लोज कर देंगे, एंटर कर देंगे। तो ये देखिए इसने यहाँ पर डिस्प्ले कर दिया ईयर। अगर आपको ये कॉमा नहीं चाहिए तो आप इनको कम कर सकते हैं, ठीक है, और अगर कुछ भी नहीं चाहिए तो वो भी हटा सकते हैं। तो ये वन एज अ वन आपको डिस्प्ले कर देगा। ठीक है, इसमें वन ईयर का डिफरेंस है और इसमें एट ईयर का डिफरेंस है। ओके, एक और एग्जाम्पल के थ्रू इसे समझने की कोशिश करते हैं। जैसा कि यहाँ पर आपको डिस्प्ले हो रहा है, ये कुछ नेम है, ये कुछ डेट ऑफ बर्थ है, ठीक है। इनके बेसिस पर हमें एज कैलकुलेट करनी है। तो इस केस में भी YEARFRAC Function का यूज़ किया जाता है, बट उसको थोड़ा सा हमें मॉडिफिकेशन देना होगा। वो कैसे करेंगे वो मैं आपको बताती हूँ। आपको सबसे पहले YEARFRAC Function लेना होगा, ठीक है। स्टार्ट डेट देनी होगी ये वाली। अब एंड डेट हमारे पास नहीं है, राइट, एंड डेट नहीं है, बट आपको पता होगा कि एज कैलकुलेट करने के लिए हम क्या करते हैं, जो भी हमारा करंट ईयर चल रहा होता है, सपोज़ 2022 अभी चल रहा है, तो 2022 में से हम माइनस कर देते हैं उस ईयर को जो हमारी डेट ऑफ बर्थ थी, ठीक है। सपोज़ किसी की 1990 डेट ऑफ बर्थ थी, तो 2022 में से वो माइनस कर देगा 1990 को, तो आपके पास ये डेट डिस्प्ले हो जाती है, राइट, तो आपके पास एज आ जाता है। तो वैसा ही कुछ हम इस फंक्शन में भी करने वाले हैं। हमने इसको स्टार्ट डेट तो बता, बता दी कि ये आपकी डेट ऑफ बर्थ है, ठीक है, लेकिन एंड डेट में हम क्या करेंगे, करंट डेट इसे बताएंगे जो भी अभी की चल रही होगी। तो करंट डेट अगर आपको याद होगा, अगर आप मेरी videos देखते हैं तो आपको पता होगा कि टुडे एक ऐसा फंक्शन है जिसके थ्रू हमें करंट डेट पता चलती है कि अभी की क्या डेट है, ठीक है। नाउ जो फंक्शन था वो, अ, क्या करता था, नाउ एक फंक्शन था जो ये बताता था कि करंट डेट क्या है विद टाइम, बट हमें यहाँ टाइमिंग नहीं चाहिए, हमें चाहिए सिर्फ डेट। तो हम क्या करेंगे, टुडे फंक्शन का यूज़ करेंगे। अभी हाल ही फ़िलहाल में मैंने क-, टुडे और नाउ पर वीडियो बनाई है, जिसने नहीं देखी है प्लीज़ जाके देख लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम इसको यही बताएंगे कि स्टार्ट डेट तो आपकी ये वाली है, ठीक है, और एंड डेट में लीजिए आप आज की डेट, जो भी करंट डेट चल रही है। तो उसके लिए हम यहाँ पर डेट ना दे के हम यहाँ पे फार्मूला पास कर देंगे टुडे वाला, और ब्रैकेट ओपन ब्रैकेट क्लोज, क्योंकि टुडे के अंदर कोई भी, आ, हमें आर्ग्यूमेंट देने की नीड नहीं होती है। और एक और ब्रैकेट क्लोज करेंगे YEARFRAC का और एंटर कर देंगे। तो ये देखिए यहाँ पर इसने एज डिस्प्ले कर दिया। अगर आपको कोई भी पॉइंट के बाद वर्ड नहीं चाहिए तो वो आप कम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पर जो भी डेट ऑफ बर्थ थी उसके अकॉर्डिंग इसने एज डिस्प्ले कर दी है, ओके। तो यहाँ फिनिश होते हैं हमारे दोनों ही फंक्शन ईयर और YEARFRAC। I hope आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। And I will see you on my next one. Thank you so much. Bye bye.